हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है mozilla firefox कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 10 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है मोजिला और इंटर कर देना है। इंटर करते ही यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं मोजिला का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से उस लिंक को कॉपी करके अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड फायरफॉक्स, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है यहाँ पे भी दिख जाएगा डाउनलोड फायरफॉक्स, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक कर लीजिएगा। चलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करके रखना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से किसी एक के ऊपर क्लिक करके आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर ही क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए, इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और ऑटोमेटिक इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक ब्राउजर ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ब्राउजर ओपन हो चुका है। जब कभी भी आपको नेक्स्ट टाइम आपको ओपन करना होगा तो आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ से क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में जाके आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। इसके बाद यदि आप इस ईएक्सी को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.